हाय एवरीबॉडी, आज B.E.P. QUIZ अगस्त माह का फाइनल एपिसोड का कुल मार्क सभी अंकों को जोड़कर बच्चों का क्रमवार सजाया जाएगा, जिसको अपनी भाषा में कहते हैं प्रथम, द्वितीय, तृतीय स्थान प्राप्त बच्चों को घोषित करना और उत्साहित करने के लिए कुछ सरप्राइज है, छोटी सी ही लेकिन सरप्राइज है। और लगातार चारों प्रतिभागी अगस्त माह में, चूँकि पाँच सप्ताह हुआ था और पाँचों सप्ताह में लगातार भाग लिए और ये शुरुआत है, बच्चे और जुड़ेंगे इस माह में, बच्चे और भी आएंगे, चूँकि आज ये फाइनल है। और सबसे बड़ी सरप्राइज हमारे बीच पुरस्कार देने के लिए, बच्चों की नाम घोषित करने के लिए हमारे बीच एक सर हैं, परिचय के मोहताज नहीं हैं, आप लोग अच्छी तरह से जानते हैं। और हम चाहेंगे कि आप लोग उनका सर का स्वागत भी करें और परिचय हम ना दें, परिचय आप खुद समझ जाएंगे और सर स्वयं देंगे। तो इसे भी सरप्राइज कुछ सेकंड के लिए रखा जाए। तो स्वागत है सर का। सर का फाइनल में स्वागत है। और बच्चों को उत्साह जगाने के लिए, प्रेरित करने के लिए सर अपनी सहभागिता दिखा रहे हैं। और दो शब्द सर परिचय के साथ, दो शब्द बच्चों के लिए।
सर्वप्रथम ये B.E.P. कॉन्टेस्ट के लिए मैं इसके डायरेक्टर BHALCHANDRA JI को तहे दिल से धन्यवाद देता हूं कि आपने बच्चों के लिए इस तरह का कंपटीशन आयोजन किया है और उसमें जो बच्चे छन के आए हैं वो हमारे बीच हैं। आज उनको सरप्राइज मिलेगा, पुरस्कार मिलेगा। और शिक्षण के दौरान जो पार्टिसिपेंट किया जाता है और उसमें जो हमें पुरस्कार के तौर पे मिलता है वो हमारे अगले कदम को बढ़ाने में सार्थक होता है। ये हमारे चारों बच्चे यहाँ उपस्थित हैं। आज इन्हें प्रथम, द्वितीय और तृतीय, चतुर्थ के रूप में इन्हें पुरस्कृत किया जाएगा।
सर आपका परिचय रह गया शेष, क्योंकि जो हमारे एरिया में है वो जान रहे हैं सर को, लेकिन व्यूअर कुछ दूर तक हैं, उन्हें भी जानकारी होनी
मैं मुझे ऐसा लगता है कि मैं स्वयं परिचय ना दूं तो बेहतर है। बावजूद इसके यदि आप परिचय दिलाना चाहते हैं तो मैं अपना छोटा सा परिचय ही देना उचित समझूंगा कि मैं चौसा में कन्या मध्य विद्यालय में शिक्षक के रूप में पदस्थापित हूँ।
धन्यवाद। संजय कुमार सुमन सर का छोटा सा ही परिचय। एक बेहतर शिक्षाविद, पूर्व से पत्रकारिता में जुड़े हुए थे। कलम से रिश्ता जन्म जन्मांतर सर का है, आगे भी रहेगा और उस कलम का लाभ बच्चों को बेहिसाब मिल रहा है और मिलता रहेगा। तो एक बार सर के सामने अपना नाम।
मेरा नाम मोहम्मद गुफरान आलम है, मैं वर्ग नाइन्थ का छात्र हूँ।
मेरा नाम बादल कुमार है, मैं वर्ग नाइन्थ का छात्र हूँ।
मेरा नाम चेतन गुप्ता है, मैं वर्ग नाइन में पढ़ता हूँ।
मेरा नाम मोहम्मद शाहजहाँ, मैं वर्ग नाइन में पढ़ता हूँ।
थैंक यू. एक सवाल खटकता होगा मन में, बच्चे की संख्या कम, प्रयोग है, शुरुआती दौर है, चलता चले कारवां बनता रहेगा। हमारा काम है प्रयोग सफलता की ओर है तो उसको लेके चलें। फिर से मैं बता दे रहा हूँ, बिल्कुल निःशुल्क सेवा है और मैं वादा करता हूँ इन बच्चों को लेकर मैं वर्ग दसम में, वर्ग दसम की जो परीक्षा बोर्ड की होगी, दसवीं की परीक्षा, उस परीक्षा में लेके इन करेंगे। यानी मासिक परीक्षा जो ये ये जो क्विज हो रही है, डेढ़ साल है बचा हुआ है इनको दसवीं बोर्ड एग्जाम देने में। छः माह निकल गया है, वर्ग नवम में है, यानी डेढ़ साल, लगातार डेढ़ साल इन बच्चों के साथ हम रहेंगे। इसमें बच्चे और जुड़ेंगे या जो भी हो, वक्त का तकाजा है। ये था परिचय की बात। क्विज हो चुकी है, फाइनल हो चुका है, अंकों का योग भी हो चुका है, लेकिन अंतिम क्विज हम उसका वीडियो अब तक अपलोड नहीं किए थे, लेकिन पुरस्कार वितरण के तुरंत बाद वह वीडियो आपके पास उपलब्ध रहेगा। आप उनमें प्रश्न आंसर देख लेंगे, मिल जाएगा। तो शुरू करते हैं नामों की घोषणा से।
तो बच्चों का क्रम सज गया है, लेकिन फिर से मैं याद दिला दे रहा हूँ सभी बच्चों को, विशेषकर अभिभावक को, कि बच्चों का अंक गोपनीय हम रख रहे हैं, सार्वजनिक ना कर रहे हैं। इसलिए इसके पीछे कारण है कि बच्चों की यह यह प्रयोग शुरुआत है और अंकों का प्रेशर उन पर ना आ जाए, तो इसलिए अंक को हम अभी गोपनीय रखें रखेंगे, कुछ माह तक गोपनीय रखेंगे। लेकिन बच्चों का क्रमवार वो किस स्थान पे आए इस हिसाब से घोषणा की जाएगी। क्या सर ये उचित रहेगा? क्योंकि बच्चे को अंक का प्रेशर ना आ जाए, अभी तो सिर्फ शुरुआत है, कुछ दिन तक अंकों को गोपनीय रखेंगे, लेकिन निश्चित रहिए कि जो भी हुआ है वो बिल्कुल साफ सुथरा, हमारे नज़र में सभी बच्चे समान हैं, अंक वो लाए हैं अपने मेहनत से। तो सर आपके पास आ गया है और नामों की घोषणा नीचे से किया जाए।
BHALCHANDRA JI, हमारे बच्चे इतना कमज़ोर नहीं हैं जो कि उनका जो पायदान है चढ़ने और उतरने का वो हम बताएं और फिर अंक ना बताएं, तो बच्चे वो अपने पायदान के हिसाब से समझ जाएंगे कि हमें इतना ही अंक मिला होगा, जिसके कारण हमारा पायदान इतना नीचे है या फिर उतना ऊपर है।
बच्चों को बता दिया जाएगा, लेकिन सार्वजनिक
चलिए, धन्यवाद है। तो हर बच्चों के मन में जो कंपटीशन देते हैं या प्रतियोगिता की तैयारी करते हैं और उनका रिजल्ट जब आता है और कब आएगा, उनके मन में एक उधेड़ बुन जो है बना हुआ रहता है। और जब बारी आती है रिजल्ट की तो फिर उसके चेहरे या तो हंसेंगे या फिर तो अंदर से उसमें कमी खलेगी। लेकिन हम अपने बच्चों को कह दें कि ऐसी कोई बात नहीं है, यह एक दौर है। इस दौर में कोई भी जीतता है, कोई भी हारता है। तो जीतता वही है जो पहले हारता है, हार में ही जीत है। इस बात को आप नोट कर लें। और
इसमें सर हम ये कहेंगे ये बड़प्पन नहीं है, लेकिन इन बच्चों के लिए चूँकि मैट्रिक परीक्षा में साठ ऑब्जेक्टिव प्रश्न रहेंगे, पचास बनाना है इन्हें, उसमें ऑप्शन मिलेगा, और हम यहाँ जो करा रहे हैं ऑप्शन नहीं देते हैं, सीधा सवाल होता है और जवाब उधर से आता है। तो थोड़ा हाई पॉइंट पे लेके गए हैं, और जबकि वहाँ उससे भेंट उससे नीचे रहेगा, चूँकि ऑप्शन रहेगा।
बिल्कुल बिल्कुल
तो ये बात है और बच्चे हिम्मत दिखा रहे हैं वीडियो पर सार्वजनिक होना ये एक बड़ी बात होती है।
जी जी, बिल्कुल बिल्कुल।
पहले इसी हिम्मत को बरकरार रखने के लिए बच्चों के प्रति उत्साह जगाते हैं और अभिभावक के लिए कुछ संदेश बच्चों को।
अभिभावक के लिए यह संदेश है कि बच्चों पे अपनी निगाह ज़रूर रखें। आप कितना भी काम में क्यों ना व्यस्त रहें, अपने बच्चों का हिसाब किताब ज़रूर रखें। यदि आप अपने बच्चों पर हिसाब किताब नहीं रखेंगे, निगरानी नहीं रखेंगे, तो एक समय ऐसा आएगा कि बच्चे आपके हाथ से
अब सर रिजल्ट के बाद बच्चों को जो कुछ को खुशी कुछ को पछतावा होता है, क्या उस पर क्या वो प्रतिक्रिया है? ठीक से
देखिए, ऐसा कोई प्रतिक्रिया देना उचित नहीं है। सभी बच्चे हमारे हिम्मतबाज हैं और हिम्मत से आगे बढ़ते हैं। यदि आप हिम्मत खो देंगे तो फिर आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे।
जो गिरते हैं वो निश्चित रूप में वो दौड़ के तीव्र गति और सफलता प्राप्त करते हैं।
वह वही आगे भी बढ़ते हैं। जी।
तो सबों के लिए हिम्मत रखने की बात और सर अब नामों की घोषणा कर रहे हैं।
अब हमारे मन में भी एक उधेड़ धन्यवाद देता हूं और बधाई देता हूं। चलिए, चौथे स्थान पर है चेतन कुमार जी, आपको बहुत बहुत धन्यवाद। आ, तीसरे स्थान पे हैं मोहम्मद शाहजहां जी और दूसरे स्थान पर है बादल कुमार जी और पहले स्थान पर हैं मोहम्मद गुफरान आलम जी।
नामों की घोषणा हो गई। एक चीज हम बताना, प्रथम अध्याय से हमने किया था अगस्त माह, और इस माह में भी फिजिक्स और केमिस्ट्री पर थोड़ा जोर दिया जाएगा। और ये तो सर अब है आ गए हम लोग आ, कुछ बच्चों को तोहफा के लिए देखते हैं। तो चौथे स्थान पे चेतन गुप्ता,
चलिए, चौथे स्थान पर Chetan Kumar ji,
Chetan Kumar Gupta, thank you sir. तीसरे स्थान के लिए शाहजहां
शाहजहां जी,
और दूसरे स्थान के लिए बादल कुमार, पहले स्थान के लिए मोहम्मद गुफरान आलम, thank you.
बादल जी।
तो ये था, thank you, बैठ जाए सर। ये था अगस्त माह का विजेता। सरप्राइज या जो बच्चों को इनाम स्वरूप दिया जाता है वो छोटा से छोटा और बड़ा से बड़ा बच्चों के लिए महत्व उतना ही होता है। सेवा निःशुल्क है, आपके भी बच्चे आमंत्रित हैं। और अब हम बढ़ते हैं सितंबर माह में उसका, चूँकि वीडियो आने में थोड़ा लेट चल रहा है, त्यौहार बीच में आ गए थे और कुछ तकनीकी कमी के कारण से थोड़ी गति धीमी हुई थी, लेकिन देर आए दुरुस्त आए। सितंबर माह का निश्चित रूपेण कम से कम तीन एपिसोड तो होगा, निश्चित होगा। तो तो ये पुरस्कार भी हो गया, अगस्त माह का फाइनलिस्ट हमें मिल गया। अब जो क्विज, अंतिम क्विज कराए गए थे, कराया गया था, इस प्रतियोग पुरस्कार वितरण के बाद उस वीडियो को हम जारी कर देंगे। आप उसको देखेंगे कि बच्चे किस तरह अपना अंक अर्जित किए। तो फिलहाल पुरस्कार वितरण से तब तक के लिए हम लोग सर आ, मिलते हैं अगले एपिसोड में। Thank you. Bye.